नमस्कार, ऑप्स के इस नए लेक्चर में आज हम डिस्कस करेंगे NORMALLABOUR के बारे में। हम जानने की कोशिश करेंगे कि NORMALLABOUR की फिजियोलॉजी क्या होती है। आगे बढ़ने से पहले हम लोग NORMALLABOUR के क्राइटेरिया को समझ लें, तभी हम एबनॉर्मल लेबर को समझ पाएंगे। तो NORMALLABOUR का क्राइटेरिया क्या है? Spontaneous expulsion of a single full term living viable presented by vertex through normal passage यानी vaginal delivery within a reasonable time। ये सारी चीजें आगे हम डिस्कस करने वाले हैं। Without major surgical intervention, without complication to mother और द फीटस। तो आज इन्हीं सारे कंडीशंस को फुलफिल करती हुई NORMALLABOURS के बारे में हम डिस्कस करेंगे। हम नॉर्मल वेजाइनल डिलीवरी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। NORMALLABOUR की शुरुआत कैसे होती है? ऑनसेट ऑफ ट्रू लेबर से। इसके पहले फॉल्स लेबर का भी कॉन्सेप्ट हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो ट्रू लेबर की शुरुआत से यह शुरू होती है और ट्रू लेबर से पहले मदर का cervix सॉफ्ट हो जाता है। तो ट्रू लेबर की शुरुआत से पहले मदर का cervix सॉफ्ट हो जाता है। ऐसी कुछ कंडीशंस यहां पर देखने को मिलती हैं। राइपनिंग ऑफ cervix के साथ इसकी स्टार्टिंग होती है और हेड ऑफ द फीटस या पेल्विस के भीतर जाता है। ट्रू पेल्विस हम इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। ट्रू पेल्विस के भीतर हेड ऑफ द फीटस जा चुका होता है और इसके कारण fundal height of the uterus decrease करता है। इसके कारण मदर लाइटनिंग फील करती है, उनको जो सिम्टम्स हैं उसमें थोड़ा सा राहत मिलता है। जो बेबी पहले एब्डोमिनल पार्ट में थे वो थोड़ा सा नीचे की ओर खिसकता है। इसके कारण मदर को नॉर्मल कंडीशन से थोड़ा पहले की कंडीशन से थोड़ा सा ज्यादा रिलीफ मिलता है। इस दौरान फॉल्स लेबर क्या शुरू हो सकते हैं या फिर, अ, फॉल्स लेबर अगर होता है तो उसे कैसे पता किया जाएगा कि वो ट्रू लेबर से अलग है। तो इन सारी चीजों को भी एक बार समझना जरूरी है, क्योंकि मैंने आपको बताया ना ऑनसेट ऑफ लेबर, लेबर की शुरुआत से पहले क्या होगा, यहां पर cervix की राइपनिंग होगी, cervix सॉफ्ट हो जाएगा। इस दौरान बेबी एब्डोमेन से थोड़ा पेल्विस के अंदर की ओर जाने का प्रयास करेगा, जिसके कारण मदर को अपनी कंडीशन में थोड़ी सी राहत महसूस होगी और इसके बाद ट्रू लेबर स्टार्ट होता है। तो यहां पर कई बार ऐसा होता है कि मदर फॉल्स लेबर पेन की शिकायत के साथ आती है, उनको लेबर पेन तो होता है लेकिन वो फॉल्स होता है। तो कैसे हम अंतर कर पाएंगे? तो ट्रू और फॉल्स पेन, लेबर पेन के बीच में अंतर जानना जरूरी है। इसमें कॉन्ट्रैक्शन कैसे हो रहा है उसको जानना जरूरी है। तो ट्रू लेबर में कॉन्ट्रैक्शन रेगुलर होगा, उसकी इंटेंसिटी और ड्यूरेशन वॉकिंग के साथ बढ़ती जाती है, जबकि फॉल्स लेबर इरेगुलर कॉन्ट्रैक्शन के साथ होते हैं, ये वॉकिंग के साथ स्टॉप हो जाते हैं। यह लोअर बैक में पेन के साथ प्रेजेंट करता है जो कि लोअर पोर्शन ऑफ एब्डोमेन में रेडिएट करती है, जबकि यहां पर कॉन्ट्रैक्शन अम्बिलिकस से ऊपर महसूस होता है। यहां ब्लडी शॉ के साथ प्रेजेंटेशन होता है और cervix जैसा कि बताया हमने सॉफ्ट हो चुका होता है, effacement हो चुका होता है, जबकि ऐसा cervix में कोई परिवर्तन फॉल्स लेबर की कंडीशन में नहीं होता है। फीटस ट्रू लेबर के कंडीशन में इंगेज्ड हो चुका होता है, वो एब्डोमेन से पेल्विस की ओर आ चुका होता है, जबकि ऐसा फॉल्स लेबर में नहीं होता है, फीटस बेलाटेबल होता है। और भी बहुत सारी चीजें हैं जिससे हम अंतर कर सकते हैं। फॉल्स लेबर यूजुअली कॉन्स्टिपेशन या फिर कोई दूसरे कारण की वजह से होता है, जबकि ट्रू लेबर यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन की वजह से होता है। चलिए एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं ट्रू लेबर पेन और फॉल्स लेबर पेन को। ट्रू लेबर पेन मैंने आपको बताया रेगुलरली रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन होता है, रिदम बना करके होता है, ऑन एंड ऑफ होगा, इस तरीके का होगा। जबकि फॉल्स लेबर पेन लगातार होता रहेगा, इंटेंसिटी लगातार बनी रहेगी, बीच में इरेगुलर हो सकता है। तो रेगुलर रिदमिक ट्रू, यहाँ कांस्टेंट और इरेगुलर फॉल्स लेबर पेन। मैंने आपको बताया यह लोअर साइड ऑफ एब्डोमेन में होगा और बैक की ओर, पीछे की ओर जाता है। इसका रेडिएशन कहां पर होगा? पीछे की ओर होगा, लोअर एब्डोमिनल पेन होता है, जबकि ये रेडिएट नहीं करता और अम्बिलिकस के ऊपर आमतौर पर फॉल्स लेबर पेन की लोकेशन होती है। और जैसे जैसे समय बीतता है वैसे वैसे ट्रू लेबर पेन की इंटेंसिटी और ड्यूरेशन और फ्रीक्वेंसी बढ़ती जाती है, क्योंकि बेबी को डिलीवर करना होता है, ऐसा कुछ भी यहां पर नहीं होता है। और मैंने आपको बताया ना, वॉकिंग के साथ यहाँ सिम्टम्स और बढ़ते जाते हैं, समय के साथ भी यहाँ सिम्टम्स बढ़ते जाते हैं, ऐसा वहां नहीं होता है। इतना ही नहीं, ये प्रोग्रेसिव डायलेशन ऑफ cervix के साथ एसोसिएटेड होता है, जबकि फॉल्स में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। Shaw blood mixed discharge true labour pain के साथ ये कंडीशन देखने को मिलती है, जबकि फॉल्स में ऐसा नहीं मिलेगा। Blood mixed discharge true labour pain के साथ एसोसिएटेड होता है। बैग ऑफ वाटर की प्रेजेंस यहां पर मिलती है, जबकि बैग ऑफ वाटर, ये बैग है, बैग ऑफ वाटर की प्रेजेंस ट्रू लेबर की कंडीशन है। फॉल्स लेबर पेन में ऐसा कुछ भी नहीं प्रेजेंट करेगा। फॉल्स लेबर पेन को सिडेट करने पर या मेडिसिन देने पर, रेस्ट देने पर या एनिमा देने पर राहत मिलती है, जबकि ट्रू लेबर पेन में ऐसा कोई राहत नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से फॉल्स और ट्रू लेबर पेन को समझ लिया। हमने ये भी देख लिया यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन शुरू हो चुका है, cervix सॉफ्ट हो चुका है, effacement हो चुका है, अब बेबी को डिलीवर करने की कंडीशंस शुरू हो रही है। तो इसीलिए अब हम ट्रू लेबर के स्टेजेस को जानने की कोशिश करेंगे। स्टेजेस ऑफ लेबर को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, फर्स्ट स्टेज, सेकेंड स्टेज और थर्ड स्टेज में। फर्स्ट स्टेज में क्या शामिल होगा उसको जान लें। यहां पर ट्रू लेबर पेन की शुरुआत से लेकर के पूरी तरह cervix जब डायलेट कर जाता है उतने समय तक का ड्यूरेशन फर्स्ट स्टेज कहलाता है। यानी ट्रू लेबर स्टार्ट हुआ और cervix पूरा का पूरा ओपन हो गया, full dilation of cervix 10 centimetre तक डायलेट करने की प्रोसेस तक का समय फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर कहलाता है। सेकेंड स्टेज में बेबी डिलीवर होता है और थर्ड स्टेज में प्लेसेंटा डिलीवर होता है। तो यहां पर हम फर्स्ट स्टेज में बात करेंगे। तो फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर में क्या-क्या चीजें शामिल होंगी, कैसे उसके बारे में जानकारी रखी जा सकती है, उसको यहां पर हम देख सकते हैं। Cervix पूरी तरीके से डायलेट करने का प्रयास करेगा, क्लोज्ड स्टेट से फुल्ली डायलेटेड स्टेट तक, यानी 0 सेंटीमीटर से 10 सेंटीमीटर तक। इतना ही नहीं, cervix की शॉर्टनिंग और थिनिंग होती है जिसे effacement कहते हैं। यह cervix के एक्चुअली डायलेट करने से पहले ऐसा होता है। मैंने आपको बताया ना, cervix धीरे धीरे यहाँ पर शॉर्ट होने लगेगा और थिन होने लगता है, क्योंकि जैसे जैसे फैलेगा वैसे वैसे आसपास में खिंचाव बढ़ेगा, जिसके कारण cervix का थिनिंग और शॉर्टनिंग होगा, जिसे effacement कहते हैं। ये effacement हो रहा है। स्टेशन, जिसमें बेबी के प्रेजेंटिंग पार्ट्स के बारे में जानकारी मिलती है, यह स्टेशन कहलाता है। Lowest part, lowest presenting part of the baby जो पेल्विस के रिलेशन में प्रेजेंट करता है उसे स्टेशन कहते हैं, उसकी पोजीशन स्टेशन कहलाती है। इस इमेज में हम effacement की प्रक्रिया को देख सकते हैं। उसको समझाने के लिए इस इमेज की मदद लिया हमने। यहां पर देखिए सर्वाइकल कैनाल की लेंथ 4 सेंटीमीटर है। जब ये साइड में खींचेगा, आप समझ सकते हैं ना, बेबी को डिलीवर करना है तो cervix साइड में खींचेगा, इसके कारण cervix के जो कैनाल है उसकी लेंथ डिक्रीज होगी। यहां पर देखिए सर्वाइकल कैनाल की लेंथ 4 सेंटीमीटर, यहां पर 2 सेंटीमीटर हो जाएगा। अब ये पार्टली इफेस्ड है। फुल्ली इफेस्ड में क्या होगा, इसकी और ज्यादा शॉर्टनिंग और थिनिंग होती जाएगी। और देखिए सर्वाइकल कैनाल पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। अब cervix फर्दर और डायलेट करते हुए आगे बढ़ेगा। Cervix का डायलेशन देखिए हो रहा है, अभी तक ये क्लोज्ड स्टेट में है। अब ये धीरे धीरे डायलेट करना शुरू करेगा। और ये मैंने आपको बताया ना, effacement के बाद डायलेशन होता है। तो यहां पर देखिए यहां तक effacement हुआ, अभी ये डायलेट नहीं हुआ। डायलेशन शुरू हुआ 3 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और फर्स्ट स्टेज के लास्ट तक पहुंचते पहुंचते यह 10 सेंटीमीटर तक डायलेटेड हो जाता है। तो चलिए स्टेजेस ऑफ लेबर में फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर को समझने की कोशिश करते हैं। फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर मैंने आपको बताया कैसे शुरू होगा। ट्रू लेबर पेन के साथ शुरू होता है और इसका अंत कहां पर होता है, फुल डायलेशन ऑफ cervix तक। 10 सेंटीमीटर तक जब cervix, cervix dilate कर चुका होता है वहां तक इसका समय समय देखा जाता है। इसमें पूरी घटनाएं होती है, मैंने आपको समझा रखा है। यहां पर जो cervix है फुली डायलेट करता है। इस पूरी प्रक्रिया के दौरान जब cervix फुली डायलेट कर जाता है तो उसके बाद मेम्ब्रेन्स रप्चर करते हैं। मेम्ब्रेन कब रप्चर करता है? फुल डायलेशन ऑफ cervix के बाद, क्योंकि उसके बाद बेबी डिलीवर करने की प्रक्रिया होगी। At the end of first stage of labour membrane rupture करता है। कई बार यह नॉर्मल फिजियोलॉजिकल फेनोमेनन नहीं हो पाती है, कई बार membrane before onset of labour ही रप्चर कर जाता है। तो यहां पर before onset of labour membrane rupture कर जाए तो इसे कहा जाता है premature rupture of membrane, P R O M. Premature rupture of membrane before onset of labour membrane rupture करे तो कहते हैं। अगर 34 वीक्स से, सॉरी 37 वीक्स से पहले, 37 वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी से पहले यह रप्चर कर जाए तो इसे pre term premature rupture of membrane कहते हैं। तो इसे पीपीआरओएम कहा जाता है। फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर को एक्चुअल में दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, एक लेटेंट फेज और दूसरा एक्टिव फेज। तो यहां पर हम इन दोनों के बीच का डिफरेंस समझने की कोशिश करेंगे। लेटेंट फेज जो ट्रू लेबर पेन के साथ शुरू होता है और 5 सेंटीमीटर के cervix के डायलेशन तक का टाइम पीरियड होता है। पर लेटेंट फेज को देखा जा सकता है। लेटेंट फेज में सिर्फ और सिर्फ effacement हो गया, यानी सर्वाइकल कैनाल की लेंथ कम होती जाएगी, cervix की जो थिकनेस है वो पतला होता जाएगा, चूंकि खिंचता जा रहा है इसलिए पतला होता चला जाएगा।
और यहाँ पर यही मेन दो प्रक्रियाएं होती हैं लेटेंट फेज में। बेबी अभी नीचे नहीं आ रहा है, नॉर्मली यही सिर्फ तैयारी हो रही है। सर्वाइकल कैनाल पूरी तरीके से उसका एग्जिस्टेंस खत्म हो जाएगा, effacement हो जाएगा। cervix का डायलेशन 5 सेंटीमीटर तक हो चुका होगा, थोड़ा सा और आगे बढ़ेगा मामला। यहाँ 3 सेंटीमीटर दिखाया गया, इससे 5 सेंटीमीटर तक आप समझें। और इस पूरे प्रक्रिया के दौरान घंटों का समय लग जाता है। कितना समय लगेगा लेटेंट फेज में, कितना समय लग जाता है, उसको अभी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे एक्टिव फेज के साथ जब कंपैरिजन करेंगे। एक्टिव फेज में 5 सेंटीमीटर डायलेशन के बाद की प्रक्रिया होती है। 5 सेंटीमीटर डायलेशन से लेकर 10 सेंटीमीटर डायलेशन तक की प्रोसेस का समय लिया जाता है। इसमें cervix फुल्ली dilate होगा एक्टिव फेज में और उसके बाद फीटस नीचे की ओर उतरेगा। ये दो चीजें होंगी। लेटेंट फेज इसलिए लेटेंट फेज है क्योंकि यहां पर cervix 5 सेंटीमीटर तक ही dilate किए हुए है, फीटस अभी नीचे नहीं उतरा है। तो मेन एक्शन क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ cervix dilate किया 5 सेंटीमीटर तक और शॉर्टनिंग ऑफ cervix यहां पर देखने को मिला, जिसे effacement कहते हैं। जबकि एक्टिव फेज में मैंने आपको बताया cervix 5 से 10 सेंटीमीटर तक हो गया और फीटल हेड नीचे की ओर आ चुका है, इंगेजमेंट होने वाली है। अब मैंने आपको बताया यह समय बहुत बड़ा समय लेता है। इस लेटेंट फेज को होने में नलीपेरस वुमेन में और मल्टीपेरस वुमेन में अलग-अलग समय लगते हैं। लेटेंट फेज के होने में नलीपेरस वुमेन में 12 आवर्स का समय लगता है, जबकि मल्टीपेरस वुमेन में यह 8 आवर्स तक का समय लेता है। जबकि एक्टिव फेज कितना समय लेगा नली में और कितना मल्टीपैरा में लेगा, उसको एक बार समझ लीजिए। मैंने आपको बताया एक्टिव फेज में क्या हुआ, हेड नीचे की ओर आ रहा है, dilate होने के बाद हेड नीचे की ओर आ रहा है, इसमें कितना समय लगेगा। तो यहां पर जो समय लगता है उसे cervix के डायलेशन और डिसेंट ऑफ हेड के रेशियो में हम देखने की कोशिश करेंगे। नलीपेरस में 1 टू 2 सेंटीमीटर पर आवर के रेट से cervix dilate करता हुआ हेड को 1 सेंटीमीटर पर आवर के रेट से नीचे की ओर ले आएगा। मल्टीपेरा में डायलेशन फास्ट होता है, चूंकि इससे पहले डिलीवरी हो चुकी होती है, इसलिए 1 टू 5 सेंटीमीटर पर आवर के रेट से cervix dilate करेगा और हेड के डिसेंट की रेट भी यहाँ पर फास्ट होती है। तो चूंकि यहाँ पर हेड का डिसेंट हो रहा है, इसीलिए यहाँ पर आवर के रेट से हम इन चीजों को एक्टिव फेज में डिफाइन करते हैं। सवाल यह भी आता है कि प्रोलॉन्ग्ड लेटेंट फेज कब कहते हैं। प्रोलॉन्ग्ड लेटेंट फेज कब कहा जाता है? जब नलीपेरस फीमेल में 20 घंटे से ज्यादा समय हो गए हों cervix को dilate करने में, 5 सेंटीमीटर भी समय, अ, 5 सेंटीमीटर भी cervix नहीं dilate हो पाया हो, ऐसा करने में 20 आवर से ज्यादा का समय लग गया हो, तो इसे prolong latent phase for nulliparous female कहते हैं। मल्टीपैरस फीमेल में इसका क्राइटेरिया 14 आवर से ज्यादा का होना चाहिए। आप समझ सकते हैं यहाँ पर फीमेल लगातार पेन में है और उसके साथ ही साथ cervix dilate कर रहा है, effacement हो गया है। तो इस तरीके की चीजें लेटेंट फेज में होती हैं। अगर पेन होते होते 20 आवर्स हो गए और इतना कुछ हुआ ही नहीं, या मल्टीपैरा में 14 आवर्स से ज्यादा का वक्त हो गया पेन होते हुए, ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, cervix dilate नहीं किया, effacement नहीं हुआ, तो हो हुआ क्या है? इतने लंबे से इतने लंबे समय से पेन क्यों है?
इसका डिफरेंशियल डायग्नोसिस क्या हो सकता है? प्रोलॉन्ग लैटेंट पेन का, ये लेबर पेन नहीं, प्रोलॉन्ग लैटेंट लेबर पेन आप कह सकते हैं। प्रोलॉन्ग लैटेंट लेबर पेन का क्या कारण हो सकता है? फॉल्स लेबर पेन हो सकता है। तो इसलिए एनिमा देकर के या सीडेट करके हम देखने की कोशिश करेंगे क्या मदर की कंडीशन में राहत मिल रहा है। अगर राहत नहीं मिल रहा है तब यह ट्रू लेबर पेन है। इसी तरीके से प्रोलॉन्ग्ड एक्टिव फेज भी हो सकता है। तो management prolonged false latent labour pain का क्या है, उसका मैंने कारण बताया कि आपको ट्राई करना पड़ेगा, सीडेट करने का प्रयास करना पड़ेगा, सेडेशन से राहत मिल रहा है यानी यह फॉल्स लेबर पेन है, नहीं मिल रहा है तो ये ट्रू लेबर पेन है। डब्ल्यू एच ओ के गाइडलाइन के मुताबिक मिनिमम डायलेशन एक्टिव फेज में 1 सेंटीमीटर पर आवर की रेट से होना चाहिए। अब अगर प्रोलॉन्ग्ड एक्टिव फेज हो गया तो क्या होगा, यह रेट इससे कम का होगा। प्रोलॉन्ग्ड एक्टिव फेज कब माना जाता है? जब 1 सेंटीमीटर पर आवर से स्लो रेट से cervix का डायलेशन हो रहा हो। तो इसे एक्सेलरेट कैसे कर सकते हैं? अब यहां पर हमें एक्सेलरेट करने के लिए या तो मेडिसिन देना पड़ेगा, जैसे मेडिसिन हम ऑक्सीटोसिन दे सकते हैं जिसके कारण यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन फास्ट होने लगे, ऐसा प्रयास किया जा सकता है, या फिर artificial rupture of membrane try किया जा सकता है। तो augmentation sorry acceleration of labour या ऑगमेंटेशन ऑफ लेबर कैसे किया गया, ये बात हमें पता होना चाहिए। कुछ और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Intra uterine pressure during first stage of labour कितना होता है? 50 mm ऑफ एचजी होता है। हमने आपको बताया है 50 mm of Hg intra uterine pressure during first stage of labour होता है। अब सवाल यह भी पूछा जाता है इंडक्शन ऑफ लेबर कब कराना पड़ेगा? तो जब हम खुद से कोशिश करते हैं, पेशेंट लेबर में नहीं होते, हम खुद से मेडिसिन दे करके लेबर को स्टार्ट करते तो उसे इंडक्शन ऑफ लेबर कहते हैं। दूसरी प्रक्रिया होती है ऑगमेंटेशन ऑफ लेबर, यानी पेशेंट ऑलरेडी लेबर में होते हैं, हम सिर्फ उसे एक्सेलरेट करने का प्रयास करते हैं क्योंकि पेशेंट लेबर में तो है लेकिन वो स्लो रेट से है, तो हम उसे एक्सेलरेट करने का प्रयास करते तो उसे ऑगमेंटेशन ऑफ लेबर कहते हैं। इंडक्शन ऑफ लेबर कैसे किया जाता है? पीजीई टू डाइनोप्रोस्ट दे करके या फिर पीजीई वन मिजोप्रोस्ट दे करके। जब बेबी डिलीवर होने वाला होता है तो प्लेसेंटा से प्रोजेस्ट्रॉन का रिलीज होना कम हो जाता है। उस दौरान एस्ट्रोजन की मात्रा बढ़ती है और यह अल्टीमेटली प्रोस्टाग्लैंडिन को बढ़ाने का प्रयास करती है। प्रोस्टाग्लैंडिन जब बढ़ेगा तो यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन बढ़ना शुरू हो जाएगा। प्रोजेस्ट्रॉन के कम होते ही यूट्रस की सेंसिटिविटी स्ट्रेचिंग के लिए बढ़ने लगेगी, यानी यूट्रस तैयार होने लगेगा डिलीवरी के लिए। एस्ट्रोजन बढ़ गया है, जिसके बाद प्रोस्टाग्लैंडिन बढ़ेगा, प्रोस्टाग्लैंडिन बढ़ने के कारण यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन बढ़ेगा, यूट्राइन सेंसिटिविटी टू ऑक्सीटोसिन बढ़ेगा और cervix की सॉफ्टनिंग होगी। तो जब ये प्रक्रियाएं होंगी तभी तो बेबी डिलीवर हो पाएंगे। तो आप समझ सकते हैं कि जब ऐसा होता है, सॉफ्टनिंग ऑफ cervix स्टार्ट होता है, तो Cervix स्ट्रेच करता है, वेजाइना भी तैयार होती है और यह पोस्टीरियर पिट्यूटरी को इंफॉर्मेशन देती है ऑक्सीटोसिन रिलीज करने के लिए। Cervix के सॉफ्टनिंग के साथ ही ऑक्सीटोसिन का एक्शन भी जुड़ा हुआ है। ऑक्सीटोसिन रिलीज हुआ, यूट्रस का कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हुआ और इतना ही नहीं, यूट्रस पर ऑक्सीटोसिन की सेंसिटिविटी भी बढ़ने लगती है, जिसके कारण लेबर शुरू होता है। तो यही बात हम प्रोस्टाग्लैंडिन की मदद से इंडक्शन के दौरान कराते हैं। तो इंडक्शन में हम प्रोस्टाग्लैंडिन्स देते हैं। प्रोस्टाग्लैंडिन के जैसा एक्शन शो करने वाले ड्रग्स का थेरेपेटिक यूज क्या होता है? ये यूट्रस को स्टिमुलेट करते हैं, इसीलिए कार्बोप्रास्ट का इस्तेमाल आईएम रूट से एबॉर्शन को इंड्यूस करने के लिए किया जाता है 12 से लेकर ट्वेंटियथ वीक जेस्टेशनल वीक के दौरान। ये बात हम एबॉर्शन में पढ़ते हैं। डाइनोप्रोस्ट, जिसके बारे में मैं यहां पर बता रहा हूं, डाइनोप्रोस्ट जो कि PGF2 अल्फा या फिर PGE1 जिसे जेमेप्रोस्ट या फिर मिजोप्रोस्ट कहा जाता है। इसके अलावा PGE2 dinoprostone, PGF2 alpha dinoprost, इनका इस्तेमाल इंडक्शन ऑफ लेबर के लिए किया जाता है। तो वही बात मैंने आपको बताया कि डाइनोप्रोस्ट जो PGF2 अल्फा है उसे इंट्रा एमनियोटिक एडमिनिस्ट्रेशन करके लेबर को इंड्यूस कराया जा सकता है। हालांकि यह भी एबॉर्शन में भी इस्तेमाल हो सकता है क्योंकि इनका काम यूट्रस को स्टिमुलेट करना है। अगर फुल्ली डेवलप्ड बेबी या फीटस को ये चाहें तो उसको डिलीवर करने में मदद कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो एबॉर्ट करने में भी इनका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये PGE2 डाइनोप्रोस्टोन होगा, PGF2 अल्फा डाइनोप्रोस्ट होगा, यहां पर थोड़ा सा प्रोस्टोन भी होना चाहिए। PGE2 dinoprostone, PGF2 alpha dinoprost, dinoprost जो है एक्चुअली PGF2 अल्फा होता है, PGE2 डाइनोप्रोस्टोन होता है, PGE1 मेजोप्रोस्ट होता है। इनका इस्तेमाल दे करके हम लेबर को इंड्यूस कर सकते हैं। मैंने आपको बताया अगर ऑगमेंट करना है यानी हम इसको एक्सेलरेट करना चाहते लेबर को तो फिर हम ऑक्सीटोसिन देते हैं, ऑक्सीटोसिन दे सकते हैं या फिर आर्टिफिशियल रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन को भी ट्राई किया जा सकता है। ऑगमेंटेशन या फिर इंडक्शन की बात करें, खासतौर पर इंडक्शन ऑफ लेबर से पहले हमें चेक करना पड़ेगा cervix की कंडीशन को कि वह लेबर के लिए तैयार है या नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं ना ट्रू लेबर पेन जो कि आगे एक्सेलरेट किया जाना है उससे पहले cervix को तैयार होना बेहद जरूरी है। तो cervix की कंडीशन कैसी है उसको जानना पहले जरूरी है। यहां पर देखिए cervix की पोजीशन क्या है, इसको कैसे याद कर पाएंगे तो इसके लिए कोड होता है Delhi police employ special commandos. एक एक वर्ड को लेकर के ये बनाया गया है, Delhi police employ special commandos. तो दिल्ली में डायलेशन, अब यहां पर जो वैल्यूज दी दी जाती हैं वो जीरो से लेकर थ्री तक दी जाती हैं। अगर पूरी तरीके से क्लोज्ड है cervix तो जीरो, वन टू टू सेंटीमीटर है तो वन, टू स्कोर देंगे जब थ्री टू फोर होगा, फाइव से ज्यादा है तो फाइव सेंटीमीटर। इतना ही नहीं, यहां पर दिल्ली के बाद पुलिस पर चलें, पोजीशन ऑफ cervix कैसा है, पोस्टीरियर है, मिड पोजीशन है या फिर एंटीरियर है, इस तरीके की बात अगर है तो जीरो, वन, टू वैल्यू दी जाती है। कंसिस्टेंसी हमें देखना होता है, तो फर्म है तो जीरो। दिल्ली दिल्ली पुलिस एम्प्लॉय पे चलते हैं। एम्प्लॉय पहले यहाँ पर देख लेते हैं एम्प्लॉय में क्या होगा। ये सारी चीजें आप जो पढ़ते आए हैं नॉर्मल, उसी को हम चेक कर रहे हैं और स्कोर दे रहे हैं। जब cervix का डायलेशन और effacement हो चुका होगा तभी हम आगे बढ़ेंगे, तभी हम इंडक्शन ऑफ लेबर कराने के लिए तैयारी करेंगे। तो effacement में दिल्ली पुलिस एम्प्लॉय, एम्प्लॉय में effacement है, वो एम्प्लॉय मतलब कोड है ई, ई की जगह हम एम्प्लॉय बोल रहे हैं, तो ये effacement है ई, जीरो टू थर्टी परसेंट तक effacement हुआ, ये ऐसे बढ़ता जा रहा है। इसी तरीके से एम्प्लॉय स्पेशल स्टेशन क्या है, स्टेशन के बारे में हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया है। इस्चियल स्पाइन से कितना ऊपर है तो उसके आधार पर यहां पर वैल्यू दी जाती है, minus three, minus two, minus one, plus one, plus two value, तो उस आधार पर स्कोर दिया जाएगा। तो स्पेशल फिर कमांडोज, कमांडोज मतलब इसको याद करने के लिए ये इतने वर्ड बनाए। तो कमांडो में सी आप लेंगे, कंसिस्टेंसी क्या है, फर्म है, मीडियम है या सॉफ्ट, इस आधार पर वैल्यूज देते जाते हैं। आप जान रहे हैं जब बिल्कुल भी लोवेस्ट वैल्यू होगी तो जीरो होगा और यहाँ वन से लेकर थ्री तक वैल्यू दी जाती है। इसमें मॉडिफाइड बिशप स्कोर भी है, जिसमें प्री एक्लम्सिया के लिए या फिर पहले वेजाइनल डिलीवरी हो चुके उसके लिए एक एक्स्ट्रा पॉइंट ऐड करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं वन पॉइंट अगर पोस्ट डेटेड प्रेगनेंसी हो या नली पैरिटी हो, इससे पहले कभी वेजाइनल डिलीवरी नहीं हुई तो भी, या PPROM premature preterm rupture of membrane की कंडीशन हो, तो जो भी स्कोर आएगा उससे एक घटा देंगे। अब इसका रिजल्ट क्या बताता है उन सारी चीजों को चलिए समझ लेते हैं। तो बिशप स्कोर क्या बताएगा? यह बताएगा कि इंडक्शन ऑफ लेबर आप करा सकते हैं या नहीं, इंडक्शन ऑफ लेबर पॉसिबल है या नहीं, इसके बारे में बिशप स्कोर जानकारी देता है। तो इंडक्शन ऑफ लेबर से पहले हमें cervix को देखना पड़ेगा कि वह लेबर के लिए तैयार है या नहीं। यह कैसे किया जाता है इसको जानने के लिए हम बिशप स्कोर की मदद लेते हैं। बिशप स्कोर में किन किन चीजों को शामिल किया गया है उसके लिए एक निमोनिक है। निमोनिक में Delhi police employed special commandos, तो इसमें डी से डायलेशन है, डायलेशन ऑफ cervix, पी से पोजीशन ऑफ cervix, एम्प्लॉयड से effacement, स्पेशल से स्टेशन और कमांडो से कंसिस्टेंसी के बारे में हम जानना चाह रहे हैं। तो यहां पर जो भी वैल्यूज दी जाती है वो जीरो से लेकर थ्री तक होती है। जीरो मिनिमम वैल्यू होता है और हालांकि स्टार्टिंग वन से होती है, लेकिन जीरो भी जीरो से लेकर हम थ्री तक वैल्यूज देते जाते हैं। तो हम देखने की कोशिश करते हैं किसमें वन वैल्यू मिलेगी, किसमें वन टू थ्री कितनी वैल्यू मिल रही, उन सारी चीजों को हम लोग फ्लो चार्ट में देख चुके हैं। तो मैक्सिमम बिशप स्कोर कितना हो सकता है, मिनिमम जीरो है, मैक्सिमम थ्री है। अब यहां पर जो वैल्यूज ऐड की जाती है उसको देख लें तो टोटल मैक्सिमम वैल्यू कितनी बन करके आती है, तो देखिए नाइन हो गया इसका और यहां पर फोर ऐड कर लेंगे, नाइन फोर थर्टीन आएगी मैक्सिमम वैल्यू। हालांकि कुछ बुक्स में यहां पर भी कुछ शामिल करके फिफ्टीन बता देते हैं, चूंकि फाइव पैरामीटर्स देखे जाते हैं ना, तो उसकी बेसिस पर कुछ लोग ये मान लेते हैं कि फिफ्टीन वैल्यू आएगा। हालांकि आप देखिए जब बिल्कुल भी नहीं होगा मामला तब जीरो वैल्यू आती है, जब कुछ होने लगता है तो वन टू थ्री ऐसे हम यहां पर देखते हैं।
मैक्सिमम वैल्यू 13 होती है, लेकिन कुछ बुक्स में आपको 15 भी मिल सकता है। 15 वैल्यू है या 13 है, उस पर ज्यादा हमें डिबेट नहीं करना है, लेकिन इतनी बात पता होना चाहिए कि इस पैरामीटर में जो भी वैल्यूज दी गई हैं 0 से लेकर 3 तक दी गई हैं। कुछ लेवल पर 3 तक नहीं गए हैं, 3 पैरामीटर्स में हम 3 तक गए हैं। अब इसका एनालिसिस कैसे करते हैं? स्कोर 9 या 9 से ज्यादा आ रहा है तो फिर इंडक्शन सक्सेसफुल हो सकता है, आगे हमें इस पर कराना चाहिए। अगर स्कोर 4 से कम आ रहा है तो पहले हम cervix को राइपन करेंगे, उसके बाद हम इंडक्शन कराएंगे। तो 4 से कम है तो फिर हम राइपनिंग कराएंगे, उसके बाद हम इंडक्शन ऑफ लेबर कराएंगे। तो drug of choice for ripening of cervix, इसके लिए क्या कर सकते हैं? PGE2 दे सकते हैं। PGE1 के कंपैरिजन में PGE2 का रिस्पांस ज्यादा अच्छा होता है। यहां हम देख सकते हैं सर्वाइकल राइपनिंग, जिसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं, उसमें ये cervix है, सर्वाइकल कैनाल पूरी तरीके से क्लोज है। आप देखिए यहां पर, इसको मैं थोड़ा सा अभी जूम करूंगा तो आप समझ पाएंगे। ये cervix पूरी तरह क्लोज है, एक बहुत ही महीन सा, बहुत ही नैरो अभी कैनाल का आउटलेट आपको नजर आएगा। At the end of pregnancy ऐसा ही होता है, बिल्कुल भी रास्ता नहीं होता है cervix में, बिल्कुल भी सर्वाइकल कैनाल ओपन नहीं होती है। यहां पर देखिए ये cervix है, सर्वाइकल कैनाल पूरी तरीके से क्लोज है, लेकिन आप देख रहे हैं जैसे जैसे ये राइपन होता है, सर्वाइकल राइपनिंग होती है, यह ओपन होने लगता है, cervix खुलने लगता है। और ये देखिए cervix कितना ओपन हो चुका है, बेबीज के, बेबी के हेड को पास करने के लिए यह पूरी तरह तैयार हो चुका है। तो इसीलिए इंडक्शन ऑफ लेबर कराने से पहले हमें cervix को राइपन करना जरूरी है और इसके लिए PGE2 PGE1 के कंपैरिजन में ज्यादा बेहतर माना गया है। लेबर को ऑगमेंट कराने के लिए, यानी ऑलरेडी लेबर पेन या कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट हो चुका है, लेबर में मदर है, उसको एक्सेलरेट करने के लिए ऑक्सीटोसिन दिया जाता है या फिर आर्टिफिशियली मेम्ब्रेन को रप्चर किया जाता है। तो आर्टिफिशियल रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन किस लिए करते हैं? ऑगमेंटेशन ऑफ लेबर के लिए। ऑक्सीटोसिन किस लिए देते हैं? ऑगमेंटेशन के लिए। ऑलरेडी लेबर में है, उसको एक्सेलरेट करना है, प्रक्रिया को फास्ट करना है, इंडक्शन में शुरू करना होता है। तो सवाल कई बार यह भी पूछा जाता है कि ऑगमेंटेशन के लिए आर्टिफिशियल रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन कब कब कंट्रा इंडिकेटेड होता है, इस पर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो याद रहे, मदर एचआईवी पॉजिटिव हो या फिर मदर को जेनाइटल हर्पीज हो या फिर intra uterine death of foetus हो चुका हो, पॉलीहाइड्रोमनियोस की कंडीशन हो, तो पॉलीहाइड्रोमनियोस की कंडीशन में भी आर्टिफिशियल रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन नहीं कराया जाता है, क्योंकि पॉलीहाइड्रोमनियोस की कंडीशन में अगर आर्टिफिशियली रप्चर किया गया तो अचानक फ्लूइड बाहर आएगा और फ्लूइड के बाहर आने की वजह से यहां प्लेसेंटा को यह समय से पहले ही छोड़ सकता है, एब्रप्शियो प्लेसेंटा हो सकता है। इसलिए पॉलीहाइड्रोमनियोस की कंडीशन में हम आर्टिफिशियल रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन को ट्राई नहीं करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे सेकेंड स्टेज ऑफ लेबर को। हम इस लेक्चर में बात किए हैं फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर तक।